Hi guys, welcome my channel Asha Saxena. Friends, आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं स्ट्रेट हेयर कटिंग, और ये स्ट्रेट हेयर कटिंग हम फ्लिक के साथ भी करेंगे। फ्रंट पोर्शन पर जो फ्लिक करने का एक AWESOME LOOK लाने का हम सोच रहे हैं, वही करके आपको दिखाएंगे। और सबसे पहले देखिए, हेड वॉश किए हुए हेयर में फिर भी हमने वाटर स्प्रे किया है, जिससे कि टेंगल अच्छे से रिमूव हो जाएं। हेयर स्प्रे करने का मतलब फ्रेंड्स हम बताते हैं, कोई शो के लिए नहीं करते हैं, हम इसलिए करते हैं जिससे कि सारे हेयर जब गीले हो जाएंगे तो इंटरनल जब हेयर होते हैं, अंदरूनी जो छिपे हुए हेयर होते हैं, वो सब एक से हो जाते हैं, सिमेट्री में हमको दिखाई देते हैं। क्योंकि कुछ जो ड्राई हेयर में कर्ल पड़ जाते हैं तो उससे हेयर कटिंग के बाद में जब हम हेड वॉश करते हैं तो वो गंदे दिखाई देते हैं। तो आज हमने सोचा आपको ये वाटर स्प्रे करने का जो तरीका है, केवल किस लिए करते हैं, ये आपको अच्छे से समझा दें। तो फ्रेंड्स, आपको समझ में आ गया होगा कि वाटर स्प्रे करने का हमने ये काम किया और टेंगल रिमूव किए। ये मेरी जो फ्रेंड है, क्या शानदार हेयर है इनके, और देखिए आप खुद देख रहे हैं कि किस तरह से हेल्दी हेयर में इनको कट कराना है। इनको हेयर शॉर्ट नहीं कराने हैं क्योंकि काफ़ी अच्छे हेयर हैं, लेंथ ज़्यादा कम नहीं करानी। फिर भी हम इन हेयर में साढ़े तीन इंच का कट करके बताएंगे आपको। सबसे पहले हमने सीजर से बिल्कुल स्ट्रेट सीजर चलाई है और कट कर दिया। और फिनिशिंग के लिए देखिए हम आपको बहुत अच्छा तरीका बता दें कि फिंगर ग्रिपिंग हमने ली है, हाथ पर हमने हेयर को रखा हुआ है और उसके बाद में देखिए स्ट्रेट हेयर कटिंग में फिनिशिंग दी है। इस तरह से फिनिशिंग जब हम देते हैं, अपने हाथ पर जब सारे हेयर को रख लेते हैं तो वो बहुत ही अच्छे से सिमेट्री के साथ में फिनिशिंग आती है। आपने देखा अभी बहुत ही कम टाइम में हमने ये स्ट्रेट हेयर कटिंग इतने हैवी और अ, लंबे हेयर में हमने जो किया है कट, बहुत ही जल्दी हो गया। और आप खुद देख रहे हैं कि काफ़ी हैवी हेयर है और हमने इनका स्ट्रेट हेयर कटिंग का कट किया। स्ट्रेट हेयर कटिंग में हम पहले भी काफ़ी सारे वीडियो पोस्ट कर चुके हैं, आपने देखे होंगे कि स्ट्रेट मीन्स हमको सीधी सीजर चलानी है, सीधी सीजर चलाने के बाद ही कट करना है और बिल्कुल सीधी कटिंग होगी वो। तो फ्रेंड्स आपको समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं फ्लिक की। तो फ्लिक देखिए हम पहले बहुत ज़्यादा डीपली पार्टिंग नहीं करेंगे क्योंकि इनको बहुत लेंथ ज़्यादा नहीं करानी है, कम लेंथ कट होने के बाद ही इनको जो शेप लेना है हमको वही लेंगे, क्योंकि क्लाइंट की चॉइस सिर माथे होती है। क्लाइंट की चॉइस के अनुसार ही हम काम करते हैं और करना चाहिए। ये देखिए, हमने ईयर के पास से पार्टिंग की है, हेयर को सेपरेट किया है और ear to ear separate hair को करने के बाद में हम फ्रंट पोर्शन पर लेकर आए हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। और ईयर टू ईयर का मतलब ये है, बैक पोर्शन से हमने हेयर को नहीं लिया है, ईयर के जो फ्रंट पोर्शन से लेते हैं, ईयर के पास से हमने जो हेयर को पार्टिंग करी है वो बहुत ही ज़्यादा हेयर को ना लेकर थोड़े हेयर को लिया है। आप खुद भी देख रहे हैं कि किस तरह से। और कॉम करते हुए देखिए हम चिन की हाइट तक लेकर आएंगे, हम नाप रहे हैं और आप देखिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा शॉर्ट फ्लिक भी इनको नहीं करानी है, फिर भी फेस के अकॉर्डिंग हम करेंगे। आप देखिए हमको वन इंच की लेंथ ज़्यादा रखनी होगी फ्लिक के कट में, क्योंकि फिनिशिंग में हाफ इंच चली जाती है। और ये देखिए हमने चिन की हाइट तक लेकर हेयर को ये सेवन इंच के लगभग का हेयर कट किया है, क्योंकि पहले ऑलरेडी इनकी फ्लिक की हुई थी लेकिन काफ़ी लॉन्ग हो गई। लॉकडाउन के चक्कर में या कोई परिस्थिति के कारण काफ़ी लॉन्ग फ्लिक होने से उसका शेप बिल्कुल नहीं रहा, तो एक तरह से हमने बिल्कुल नए तरीके से ही न्यू फ्लिक इनका कट करके आपको बता रहे हैं। और ये देखिए राइट हैंड साइड का पहले हमने सेंटर पार्टिंग की है, राइट हैंड साइड की जो फ्लिक है उसको हम फिनिशिंग दे रहे हैं। और फिनिशिंग हम देंगे तिरछी सीजर को चलाते हुए करेंगे, जिससे कि लेयर का लुक आ जाए। राइट हैंड साइड में हमने बहुत जल्दी करके बताया, अभी देखिए आपको बहुत अच्छे से इधर लेफ्ट हैंड साइड में दिखाई देगा। हम राइट हैंड साइड की तरह ही लेफ्ट हैंड साइड में फॉलो करेंगे प्रोसीजर। और ये देखिए हमने तिरछी सीजर की है और तिरछी सीजर करने के बाद में इस तरह से लेयर वाला लुक लाने के लिए हेयर का कट किया। फ्रेंड्स देखिए ये फ्लिक कितनी जल्दी हम फिनिशिंग के साथ में आपको दिखाना चाह रहे हैं। इससे पहले भी मेरी क्लाइंट का आपने जो फेस देखा था तो, और अब फ्लिक कटने के बाद में, फ्लिक की कटिंग होने के बाद में आप देखिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा। अपने कमेंट्स द्वारा बताइए कि आपको ये straight hair cutting with flick आपको कैसा लगा और किस तरह का AWESOME LOOK आया है। ये देखिए हमने दोनों साइड से, राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड से फ्लिक का काम कंप्लीट किया और ये देखिए फेस एकदम चेंज हो गया। आप देख रहे हैं कि किस तरह से इस फेस का जो लुक है flick ने चेंज कर दिया है। तो इस तरह से हम flick को एक इजी वे में हमने बताया है, आप करिए। और STRAIGHT HAIRCUT का तो बहुत ही अच्छा हमने तरीका बताया, विश्वास है आपको ज़रूर पसंद आया होगा, समझ में भी आया होगा करने का तरीका। अपने कमेंट्स द्वारा बताइए कि आपको कितना समझ में आया या नहीं आया, तो हम और भी इजी मेथड फॉलो करेंगे। तो फ्रेंड्स अपने कमेंट्स के साथ में बताइए। ये देखिए पूरा लुक, विश्वास है आपको पसंद आया होगा और बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं बहुत जल्दी ही, तब तक के लिए आपसे विदा लेते हैं।